Hello friends, welcome to the Lotus Point. आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि Amazon और Flipkart का Lower Deduction Certificate मतलब LDC, उसको हम कैसे और कहां से Download कर सकते हैं। Flipkart या Amazon हमें क्यों LDC इश्यू करते हैं और उसका TDS डिडक्शन में क्या इम्पैक्ट होगा उसको हम समझते हैं। Amazon या Flipkart अपने जितने भी ऑनलाइन सेलर्स होते हैं उन्हें LDC इश्यू करते हैं, जिसमें जो TDS की रेट होती है वो नॉर्मल TDS रेट से कम होती है और एक लिमिट तक ऑनलाइन सेलर्स को उसी रेट से TDS डिडक्ट करके गवर्नमेंट को जमा करना होता है। तो चलिए हम इनको प्रैक्टिकली एग्जांपल के साथ समझते हैं और इनको हम कैसे और कहां से Download कर सकते हैं उसको भी हम जानते हैं। ये स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, इसको Lower Deduction Certificate बोलते हैं, जिसको Flipkart ने इश्यू किया है। यहाँ पे मेंशन किया है कि the section 197 certificate often called the Lower Deduction Certificate, जो सेक्शन 197 का जो सर्टिफिकेट होता है उसी को ही LDC कहा है। Is a significant provision under the Income Tax Act. It enables taxpayers to benefit from a nil or reduced rate of tax deducted at source. इसका मतलब होता है कि जो भी ई कॉमर्स ऑपरेटर होते हैं वो सेक्शन 197 के अंतर्गत INCOME TAX में एप्लीकेशन फाइल करते हैं, जिससे उनकी जो भी इनकम होती है उससे कम रेट पे TDS उनका डिडक्ट हो। इसके लिए Amazon और Flipkart अपने जितने भी ऑनलाइन सेलर्स होते हैं उन्हें LDC इश्यू करते हैं, जिससे उनका जो भी TDS डिडक्ट हो वो एक नॉर्मल TDS रेट से कम TDS डिडक्ट हो, जिससे उनका बहुत सारा पैसा INCOME TAX में ब्लॉक होने से बच जाता है। यहाँ पे लिखा है कि section 197 of Income Tax Act 1961 address situations where the tax deducted at source means TDS on taxpayers income may be higher than their actual tax liability. यहाँ पे ऑनलाइन सेलर जो ई कॉमर्स ऑपरेटर होते हैं उनकी जो TDS की लायबिलिटी है वो उनकी एक्चुअल टैक्स लायबिलिटी से बहुत ज्यादा डिडक्ट हो जाता है। इसके लिए जितने भी ई कॉमर्स ऑपरेटर है वो सेक्शन 197 के अंडर INCOME TAX में एक एप्लीकेशन फाइल करते हैं, जिससे जितने भी ऑनलाइन सेलर्स हैं उनको लोअर डिडक्शन से उनका TDS डिडक्ट करके गवर्नमेंट को पे करना होता है। अब हम ये समझते हैं कि हम अगर ऑनलाइन सेलर्स हैं तो हम अपना सर्टिफिकेट कहाँ से Download कर सकते हैं, उस सर्टिफिकेट में क्या लिमिट्स होती है और क्या लोअर डिडक्शन की रेट होती है, उनको हम समझते हैं। उसके लिए आपको सबसे पहले Traces में लॉगिन कर लेना है, जिसकी वेबसाइट आपको ऊपर शो हो रही है T D S C P C dot G O V dot in. यहाँ पे आपको डायरेक्टली लॉगिन कर लेना है एज ए डिडक्टर। यहाँ पे आपको यूजर आईडी और पासवर्ड डाल के इसको लॉगिन कर लेना है।
जैसे ही आप लॉगिन करेंगे आपका डैशबोर्ड कुछ इस तरह शो होगा। यहाँ पे आपको डाउनलोड्स के ऊपर टिक कर देना है। यहाँ पे डाउनलोड 197 या फिर 206C सब सेक्शन 9 सर्टिफिकेट, आप इसके ऊपर टिक कर देंगे। यहाँ पे आप जैसे ही टिक करेंगे यहाँ पे आपसे पूछेगा कि आप कौन से ईयर के लिए आप अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड करना चाहते हैं। हम हमारा करंट फाइनेंशियल ईयर है 2024-25, उसके लिए हम ये सर्टिफिकेट डाउनलोड करना चाहते हैं। तो आपको यहाँ पे पॉपअप में से 24-25 को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे पूछता है डिडक्टी पेन। अगर आप ऑनलाइन सेलर है जो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म यूज करके अपने प्रोडक्ट को सेल करते हैं, जो भी पैनल के थ्रू आप सेल कर रहे हैं, चाहे वो Amazon हो या Flipkart हो, आप उनका पैन नंबर डाल के यहाँ पे उनका सर्टिफिकेट देख सकते हैं। यहाँ पे आप उनका पैन नंबर डाल के प्रोसीड कर सकते हैं, जिससे अगर उन्होंने इस साल आपको कोई सर्टिफिकेट इश्यू किया है उसकी डिटेल आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे Flipkart का पैन नंबर डाल के चेक करते हैं कि क्या Flipkart ने हमें Lower Deduction Certificate इश्यू किया है। यहाँ पे आपको सिंपली पैन नंबर पुट करना है और प्रोसीड पे टिक कर देना है। जैसे ही आप टिक करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Flipkart ने अंडर सेक्शन 94C एक सर्टिफिकेट आपको इश्यू किया है, उसको आपको डाउनलोड कर लेना है। जैसे ही आप डाउनलोड फाइल को ओपन करेंगे आपको सर्टिफिकेट कुछ इस तरह शो होगा, जहाँ पे सबसे पहले सर्टिफिकेट नंबर लिखा रहेगा। अगर आप जब भी अपना टीडीएस का रिटर्न फाइल करते हैं, जहाँ पे आपने LDC रेट से टीडीएस डिडक्ट किया है, उन सभी जगह आपको सर्टिफिकेट नंबर लिखना होगा। सर्टिफिकेट कब इश्यू हुआ उसकी डेट भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे टेन नंबर, जो भी ऑनलाइन सेलर है उनका टेन नंबर यहाँ पे मेंशन होगा, उनका कंपनी का नाम क्या है वो भी यहाँ पे मेंशन होगा और उनका रजिस्टर्ड एड्रेस वो भी यहाँ पे आपको शो होगा। उसके बाद यहाँ पे क्लियरली एक नोट लिखा है, the undersigned hereby authorize you to pay or credit any payment covered under the section mention in column number 5 below to the extent as per column number 7। यहाँ पे एक नोट लिखा है जो ये डिक्लेयर करता है कि नीचे जो टेबल दी है उसी के हिसाब से आपको टीडीएस डिडक्ट करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले सर्टिफिकेट नंबर आपको दिख रहा है। उसके बाद यहाँ पे जो ई कॉमर्स ऑपरेटर है जिन्होंने आपको सर्टिफिकेट इश्यू किया है उनका पैन नंबर आप यहाँ पे देख सकते हैं। उन कंपनी का नाम कि Flipkart इंटरनेट प्राइवेट लिमिटेड है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद उस सेक्शन का नाम दिया है nature of payments, payments to contractors. तो यहाँ पे हम ये समझ सकते हैं कि ये जो सर्टिफिकेट हमें इश्यू हुआ है वो केवल और केवल 94C सेक्शन के लिए ही एप्लीकेबल होगा। यहाँ पे आप कॉलम नंबर 7 में देख सकते हैं कि यहाँ पे एक अमाउंट मेंशन किया है ten lakh ninety three thousand two fifty five. यहाँ पे ये लिमिट होती है कि अगर आपके एक्सपेंस इस लिमिट तक होते हैं तो यहाँ पे जो सर्टिफिकेट में रेट मेंशन की है कॉलम नंबर 8 में 0.20%, तो आपको यहाँ पे टीडीएस 0.20% ही डिडक्ट करना होगा।
बेसिकली जो 94 सी सेक्शन है वहां पे आपको 2% टीडीएस डिडक्ट करना होता है, बट Flipkart ने आपको ये सर्टिफिकेट इश्यू कर दिया है जहां पे आप देख सकते हैं कि 0.2% ही आपको टीडीएस डिडक्ट करना है। और ये सर्टिफिकेट वैलिड कब से लेके कब तक है वो आप कॉलम नंबर 9 और 10 में देख सकते हैं। 20 अप्रैल 2024 से लेके 31 मार्च 2025 तक ये सर्टिफिकेट आपके लिए वैलिड है। अगर आपका जो भी ई कॉमर्स ऑपरेटिंग फीस है जो 1 अप्रैल से लेके 19 अप्रैल तक अगर चार्ज करता है Flipkart, तो उस पर आपको 2% ही टीडीएस गवर्नमेंट को पे करना होगा। बट 20 अप्रैल से लेके जब तक आपकी कॉलम नंबर 7 की अमाउंट रीच नहीं हो जाती है तब तक आपको 0.20% ही आपको टीडीएस डिडक्ट करना होगा। एक बार अगर आपने इस लिमिट को क्रॉस कर लिया तो जितनी अमाउंट भी इसके ऊपर जाती है उस पे आपको वापस से नॉर्मल रेट से ही टीडीएस पे करना होगा। अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि Flipkart ने आपको सर्टिफिकेट इश्यू कर दिया है जिसकी डेट है 20 अप्रैल 2024। बट अगर Flipkart अपने एप्लीकेशन में कुछ भी अमेंड या करेक्शन करता है तो हमें वापस से नया सर्टिफिकेट भी दे सकता है। इसके लिए जब भी आप अपना टीडीएस का पेमेंट करें उससे पहले आप अपने ट्रेसेस पे लॉगिन करके देख लें कि Flipkart का कुछ अपडेटेड सर्टिफिकेट तो नहीं आया है। सपोज हम बात करते हैं अभी Amazon की कि मैं अगर अपडेटेड सर्टिफिकेट देखना चाहता हूं तो वो मैं कैसे देख सकता हूं। यहाँ पे मैंने ईयर में 23, 24 को सेलेक्ट किया और यहाँ पे मैंने Amazon का पैन नंबर पुट कर दिया है। यहाँ पे आप जैसे ही प्रोसीड पे टिक करेंगे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये सारी की सारी लिस्ट Amazon की है। Amazon ने सबसे पहले हमें 16 मई को सर्टिफिकेट इश्यू किया था जो सेक्शन 94 जे के लिए था, बट सेम सेक्शन 94 जे के लिए उन्होंने 20 जून 2023 को वापस से नया सर्टिफिकेट इश्यू कर दिया था। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 16 मई को जो सर्टिफिकेट इश्यू हुआ था उसकी जो लिमिट थी वो one lakh eighty two thousand seven forty nine rupees थी और जो सर्टिफिकेट में टीडीएस की रेट थी वो 1% थी। और जो 20 जून को जो सर्टिफिकेट इश्यू हुआ उसमें जो लिमिट है वो तो सेम है, बट जो सर्टिफिकेट में टीडीएस की रेट है वो 0.25% है। आप देख सकते हैं कि जो पहले सर्टिफिकेट इश्यू हुआ था वहां पे 1% की रेट थी और सेकंड जो सर्टिफिकेट आया अपडेटेड उसमें 0.25% की रेट मेंशन थी। इसका मतलब होता है कि Amazon ने जो पहले अप्लाई किया था उनको 1% टीडीएस सर्टिफिकेट डिडक्ट करने का सर्टिफिकेट इश्यू हो गया था, बट हो सकता है कि उन्होंने वापस से एप्लीकेशन की हो और डिमांड किया हो कि हमें इससे भी लोअर डिडक्शन रेट चाहिए, तो हो सकता है 20 जून को ये एप्लीकेशन अप्रूव हो गई हो और उनको 0.25% LDC इश्यू कर दिया हो। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एवरी सेक्शन में उन्होंने 16 मई को अलग रेट दिया था और 20 जून को उन्होंने अलग रेट दिया था।
आप सबके सर्टिफिकेट Download कर सकते हैं और उसको कंपेयर कर सकते हैं कि कहाँ पे उन्होंने सर्टिफिकेट में चेंजेस किए हैं। तो आप भी मेक श्योर हैं कि जब भी आप अपना टीडीएस का पेमेंट कर रहे हैं, आपको अपना Traces को लॉगिन कर लेना है और वहां से आप चेक कर लें कि Flipkart या Amazon ने कहीं पे अपने सर्टिफिकेट में अमेंड तो नहीं किया है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी अमेंडमेंट की नई डेट है वो डेट से आपको नई रेट से ही टीडीएस आपको डिडक्ट करना होगा। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको जो Flipkart और Amazon से जो टीडीएस की Lower Deduction Certificate मिलती है उसका क्या मीनिंग होता है, उसको आप कैसे और कहां से आप Download कर सकते हैं, उनकी जो लिमिट्स है उनके बारे में भी हमने ब्रीफ किया है कि आप कैसे उस लिमिट के ऊपर LDC अप्लाई कर सकते हैं और जो टीडीएस की लोअर रेट है उस रेट के हिसाब से आपको टीडीएस गवर्नमेंट को पे कर देना है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिए, इसको अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिए और हमारे चैनल पे आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.